प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आप लोगों को कक्षा दस गणित के अंतर्गत त्रिकोणमिति की प्रश्नावली
लेकिन ये जो निधिकरण है एक दृष्टि
नौ दशमलव एक या ऐसा कहिए कि नौवीं प्रश्नावली के प्रश्न संख्या सात का हल इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। देखिए, प्रश्न दिया है कि भूमि के एक बिंदु से, भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण क्रमशः 45 अंश और 60 अंश हैं, मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो अर्थात सबसे पहले हम इस प्रश्न को हल करते समय हमने बताया था आप लोगों को पूर्व में कि ऊंचाई दूरी के प्रश्नों को हल करते समय सर्वप्रथम चित्र बनाया जाता है, फिर उसका हिंदी रूपांतरण, फिर हम उस पर क्रिया करते हैं। तो आइए इस कार्यक्रम के दौरान हम सबसे पहले प्रश्न को पढ़कर चित्र बना लेते हैं। तो हम चित्र तभी बनाने में समर्थ होंगे जब प्रश्न को अच्छे ढंग से पढ़ेंगे और समझेंगे तभी। तो कह रहा है कि भूमि के एक बिंदु से, भूमि के एक बिंदु से, तो मान लीजिए कि भूमि पर एक बिंदु आपका ये है, इस बिंदु का कुछ भी नाम हम रख सकते हैं। तो मान लीजिए हमने इसका नाम बी रख दिया। क्या रख दिया? भूमि पर हमने एक बिंदु जो मान लिया, इसका नाम मैंने बी रख दिया। तो भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचे भवन के, अब इस बिंदु से बी से कुछ दूरी पर 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर, तो मान लीजिए इससे जो है कुछ दूरी पर एक भवन है, जो भवन 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर से कहा है। तो हम यह मान लेते हैं कि ये हमारा जो है 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर से, तो ये हमारा 20 मीटर ऊंचा एक भवन हो गया। बोलो ये क्या हो गया? 20 मीटर ऊंचा एक भवन हो गया। तो इस भवन का नामकरण हम एसी के नाम से कर देते हैं, ठीक है ना। तो देखिए कहा है कि एक बिंदु से, तो किस बिंदु से? भूमि के एक बिंदु से। तो हमने भूमि पर एक बिंदु बी रख दिया। फिर क्या किया, एक 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर, तो जो भवन है वो भवन उस बिंदु से कुछ दूरी पर होगा, ये आप जानना है। हाँ, तो मान लीजिए एसी एक भवन है जो 20 मीटर ऊंचा है, तो 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर लगी, अब भवन का शिखर कौन है? ए। तो भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार, इस भवन के शिखर पर एक संचार मीनार है। तो लीजिए इस पर हम एक संचार मीनार बना देते हैं ऐसे।
भैया, तो ये एक आपकी संचार मीनार हो गई भवन के शिखर पर। भवन के शिखर पर एक क्या हो गई? संचार मीनार हो गई। तो इसका हम नाम, मकान का नाम तो हमने एसी रखा है, यहाँ पर हम डी रख देते हैं, जिससे कि संचार मीनार का नाम ए डी हो जाएगा। तो देखिए ए बिंदु जो है उभयनिष्ठ है, ए बिंदु जो है वो मकान का शिखर बिंदु है तथा संचार मीनार का तल भी है, ठीक ना। अब आगे चलिए, तो कह रहा है कि शिखर पर लगी एक संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण। संचार मीनार के तल, तो संचार मीनार का तल कहाँ है? ए बिंदु पर। तो अगर हम ए बिंदु को भूमि पर स्थित बिंदु अगर बी से मिला दूं तो बोलो कितने अंश का कोण बनता है? 45। तो ये 45 अंश का कोण ऐसे बन जाएगा, जब इसको हम ऐसे मिला देंगे तब यहाँ 45 अंश का ये कोण बन गया। तथा शिखर के उन्नयन कोण, तो सवाल उठता है किसके शिखर का? तो संचार मीनार के शिखर का। तो संचार मीनार की शिखर तो डी बिंदु पर है, तो जब इसको हम इससे मिलान करेंगे भूमि पर स्थित बिंदु बी से, तो इसका उन्नयन कोण कितने अंश बनता है? 60 अंश। तो इसको हम इस प्रकार से शो करेंगे। अब देखिए यहाँ पर इतना शो करने का मतलब कि ये 45 अंश है, ये पूरा शो कर देने का मतलब कि ये 60 अंश है। तो कह रहा है कि मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पर हम मीनार की ऊंचाई मान लेते हैं यश मीटर। क्या मान लेते हैं? यश मीटर। चूंकि यहाँ मीटर में अगर दिया है तो संचार मीनार की ऊंचाई भी मीटर में आवेगी, तो हमने यश मीटर मीनार की ऊंचाई मान लिया, यानी संचार मीनार की ऊंचाई। तो हमने प्रश्न पढ़ लिया, हिंदी रूपांतरण हमने अभी नहीं किया। अब हम जो चित्र में जैसे जैसे किए हैं, जैसे जो माना है उसी को हिंदी रूपांतरण में हम लिखेंगे। तो हम यहाँ लिखते हैं कि माना भूमि पर स्थित बिंदु बी है, माना भूमि पर स्थित बिंदु बी है, तो भूमि पर स्थित बिंदु बी है तथा हम यह मान लेते हैं कि एसी एक मकान है जो 20 मीटर ऊंचा है, ऊंचा है। एवं हम यह मान लेते हैं एवं एडी एक संचार मीनार है, एक संचार मीनार है जो कि माना कितना यच मीटर ऊंची है, ठीक है ना। तो देखिए हमने ये पूरी प्रक्रिया कर लिया और हम यह मान लेते हैं, एक बात इसमें और हमें मानना होगा कि माना बीसी बराबर हम यक्स मीटर मान लेते हैं। कितने मीटर? यक्स मीटर इसकी हम संज्ञा देते हैं। यानी कहने का मतलब कि भूमि पर स्थित बिंदु बी से मकान के पाद बिंदु की दूरी हम यक्स मीटर मान लेते हैं, अर्थात बी सी बराबर हम यक्स मीटर मान लेते हैं। तो हमारे क्रम को आप लोग पुनः ध्यान दीजिए कि मैंने कहा प्रश्न पढ़िए, प्रश्न पढ़कर चित्र बनाइए, फिर चित्र को देखकर उसका हिंदी रूपांतरण करिए। तत्पश्चात मैंने यह बताया कि जितने कोण बनते होंगे, अगर जैसे इसमें 45 60 दो कोण बने हैं तो मैंने बताया कि दो समीकरणों को हल करने से प्रश्न का आंसर आ जाएगा। अगर अभी केवल एक कोण 45 या 60 दो में से कोई एक ही बना होता तो एक समीकरण से प्रश्न का आंसर आ जाता, लेकिन इसमें चूंकि दो कोण बने हैं इसलिए दो समीकरण बनेंगे। तो हमने कहा कि इतनी सब बातों को लिखने के बाद हमें लिखना चाहिए कि अब समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, तो देखिए जो 45 अंश का कोण बना है वो भी समकोण के अंदर बना है और जो 60 का कोण बना है वो भी समकोण के अंदर ही बना है। तो 45 के लिए समकोण का नाम क्या पड़ेगा, ए सी बी, ठीक है ना। और 60 के लिए समकोण का नाम पड़ेगा डी सी बी, ऐसा हम लेंगे। तो पहले हम 45 के लिए लेते हैं, तो समकोण त्रिभुज ए सी बी, ए सी बी में हम लिखेंगे कोण ए, ए के बाद बी पर 45 बना है तो बी बीच में रखेंगे, सी को बाद में, बराबर कोण ए बी सी बराबर 45 अंश से। तो हमने बताया कि जो ये अंश बनता है 45 अंश, 60 अंश, 30 अंश, यही टाइटल का कार्य करता है। तो अब देख लीजिए इस 45 के सामने वाली भुजा जो ए सी है ये लंब का कार्य करेगी, तो ए सी लंब है तो इस लंब के साथ हम क्या लेंगे, आधार क्या है बी सी। तो लंब बटा आधार आप जानते हैं किसका सूत्र होता है, टेन। तो टेन 45 अंश यहाँ बन जाएगा, तो जिसमें से ए सी हमारी 20 मीटर है और बटा बी सी को हमने यक्स मीटर मान रखा है और टेन 45 का मान 1 मानते हैं हम लोग, या जानते हैं कि टेन 45 का मान 1 होता है। अब अगर हम तिर्यक गुणा करते हैं तो यक्स बराबर कितना आ जाएगा, 20 मीटर। एक चीज़ आप और जानते रहो, जब कोण 45 अंश का होता है तो उस त्रिभुज के लंब और आधार आपस में बराबर होते हैं। तो देखिए अगर ए सी बीस है तो आपका आधार बी सी ही 20 मीटर ही आया हुआ है, यह आप मौखिक भी जानते रहें। तो इस प्रकार से हम इसको समीकरण एक की संज्ञा दे देते हैं। अब जैसे हमने 45 से कार्य कर लिया उसी तरह हम 60 से कार्य करेंगे। अच्छा, जब 60 से कार्य करेंगे तो ये पूरा आ जाएगा, तो पूरा आने का मतलब कि अर्थात जो समकोण बनेगा वो डी सी बी कहलाएगा। तो हम लिखेंगे पुनः, पुनः समकोण त्रिभुज हम लिखेंगे D C B, D C B में कोण कितना, डी, डी के बाद बी पर 60 बना है फिर सी। तो कोण डी बी सी बराबर कितने अंश? साठ अंश से। अब अगर हम साठ अंश से देखें तो साठ अंश के सामने वाली भुजा डी से लेकर सी तक बन जाएगी, तो डी सी कहलाएगी। तो डी सी क्या है? लंब। तो लंब और लंब के बटे में आधार का नाम क्या पड़ेगा? बी सी। तो लंब बटे आधार ये टेन का ही सूत्र होता है, तो अर्थात टेन साठ अंश। अब आप यह देखें कि डी सी की माप कैसे आएगी, तो डी से लेकर अगर सी तक की माप जाननी है तो बीस में आपको एच जोड़ना पड़ेगा। तो हम बीस में अगर एच जोड़ देते हैं तो बीस प्लस एच बटा बी सी का मतलब यक्स होता है। यक्स चूंकि हमने माना है बराबर टेन साठ का मान रूट तीन के बटे में हम एक मान लेते हैं। अब अगर हम इसका तिर्यक गुणा करके प्रश्न को सॉल्व करें तो तिर्यक गुणा करने पर आएगा बीस प्लस एच बराबर क्या हो जाएगा? यक्स रूट तीन, यक्स रूट तीन। तो यानी बीस प्लस एच बराबर, अब यक्स की वैल्यू हमने क्या प्राप्त कर रखा है? बीस प्राप्त कर रखा है। तो यक्स पर अगर हम बीस रख दें तो ये अंडर रूट तीन होगा। तो अगर हम एच बराबर चाहें तो बीस अंडर रूट तीन, ये बीस पक्षांतर हो जाएगा। तो एच बराबर अगर हम देखें तो दोनों में बीस कॉमन है, तो यहाँ रूट तीन बचेगा माइनस यहाँ पर एक बचेगा। तो इस प्रकार से एच की वैल्यू बीस into under root three minus एक मीटर होगी। तो हम यहाँ लिखते हैं कि अतः, आ, मीनार की ऊंचाई, अतः मीनार की ऊंचाई बराबर हम यह लिख सकते हैं कि बीस into under root three minus one metre. तो प्यारे बच्चों, आप लोग अगर इस प्रश्नावली के एक एक प्रश्नों को भी अगर प्रतिदिन पढ़ें तो हम जानते हैं कि जितने प्रश्न होंगे उतने दिन लगेंगे। बीच-बीच में हम दो-दो प्रश्न भी बता रहे हैं, किसी दिन दो बता देते हैं कि किसी किसी दिन हम एक बताने का प्रयास कर रहे हैं। तो इस प्रश्न प्रश्नावली में टोटल सोलह प्रश्न हैं, एक एक प्रश्न के हिसाब से भी चलता है तो सोलह दिन के अंदर, यानी पंद्रह दिन, जैसे हम कहें आधा महीना, तो पंद्रह दिन के अंदर ये प्रश्नावली समाप्त हो जाएगी। और प्रश्नावली समाप्त हो जाने का मतलब कि अध्याय समाप्त हो गई। तो जिसमें हम सात प्रश्न पर लगभग सात प्रश्न तक आज हमने कंप्लीट कर लिया, तो इसमें नौ प्रश्न भी और बच रहे हैं। इन नौ प्रश्नों को हम लगभग तीन चार वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा, तो आपकी अध्याय भी समाप्त हो जाएगी। तो हमने आप लोगों को द्विघात समीकरण पढ़ा दिया, त्रिकोणमिति पढ़ा दिया, और लगभग तीन चार वीडियो में ये, ये भी अध्याय समाप्त हो जाएगा। तो तीन अध्याय गणित हमने मान कर चलो कि मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया। फिर इसी तरह चौथे अध्याय के रूप में कोई अध्याय हम लेंगे, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखें, शुरू से देखें और अंत तक देखें। प्रश्नों को अपने कॉपी में नोट करते चलें, अलग से अपने स्तर से भी उनका आप अभ्यास करते रहें, तभी ये आपको काम आएगी। चूँकि विद्या अभ्यासेन वर्धते, विद्या अभ्यास से ही बढ़ती है, तो आप लोग इनका अभ्यास करते रहें। आज की वीडियो में इतनी ही बात, अब आगे कल हम देखेंगे।
अब तो बड़ा गरम बा।